नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको ba 2nd year के second paper में आपका जो सब्जेक्ट है economic यानी कि अर्थशास्त्र, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा ba 2nd year के अंदर economic का second paper होने वाला है, उसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो दोस्तों आपका जो क्वेश्चन था उसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूं, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसके अंदर मैं आपको जो भी क्वेश्चन बताऊंगा सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। इन क्वेश्चन को आप नोट करिएगा और किसी किताब से सीरीज से मिला करके याद कर लीजिएगा। तो ये बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और ba 2nd year के second paper में आपका जो economic का पेपर होने वाला है उसके अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको लघु उत्तरीय प्रश्न व दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों को मिला करके बताऊंगा। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले पहले क्वेश्चन को देखेंगे ध्यान से। तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि economic का पहला आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत है, यहाँ पे आपको अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, बजट का अर्थ एवं महत्व बताइए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो बजट है, यहाँ पे आपको बजट का अर्थ बताना है और बजट का महत्व बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर के लाभ व दोष बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रत्यक्ष कर है और जो अप्रत्यक्ष कर है, यहाँ पे आपको प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर के लाभ व दोष दोनों बताना है, यानी कि यहाँ पे आपको लाभ भी बताना है और दोष भी बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, करारोपण में न्याय का अर्थ बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो करारोपण है, यहाँ पे आपको करारोपण में न्याय का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, कर देय योग्यता सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो कर देय योग्यता सिद्धांत है, यहाँ पे आपको कर देय योग्यता सिद्धांत का मूल्यांकन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, कर से क्या आशय है, कर की विशेषता बताइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि कर से क्या आशय है, यहाँ पे आपको सबसे पहले कर का आशय बताना है, यानी कि कर की परिभाषा बताना है, उसके बाद आगे आपको कर की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, काराघात और करापात में अंतर बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो काराघात होता है और जो करापात होता है, यहाँ पे आपको काराघात और करापात में अंतर बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सार्वजनिक व्यय के विभिन्न सिद्धांत व उसके प्रभाव बताइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो सार्वजनिक व्यय है, यहाँ पे आपको सार्वजनिक व्यय के विभिन्न सिद्धांत व उसके प्रभाव बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वैगनर का सार्वजनिक व्यय से आप क्या समझते हैं।
नवा क्वेश्चन कह रहा है जो वैगनर का सार्वजनिक व्यय है, यहाँ पे आपको वैगनर के सार्वजनिक व्यय के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, राजकोषीय नीति का अर्थ समझाइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो राजकोषीय नीति है, यहाँ पे आपको राजकोषीय नीति का अर्थ समझाना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, केंद्रीय सरकार की आय तथा व्यय की मदों की विवेचना कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो केंद्रीय सरकार है, यहाँ पे आपको केंद्रीय सरकार की आय के बारे में बताना है और केंद्रीय सरकार की व्यय की मदों की विवेचना करना है, यानी कि केंद्रीय सरकार की आय तथा व्यय की मदों की विवेचना आपको करना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतीय कर प्रणाली के दोष बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो भारतीय कर प्रणाली है इसके क्या दोष है, यहाँ पे आपको भारतीय कर प्रणाली के दोष बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में संघीय वित्त व्यवस्था का वर्णन कीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में जो संघीय वित्त व्यवस्था है, यहाँ पे आपको भारत में संघीय वित्त व्यवस्था का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तुलनात्मक लागत सिद्धांत का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो तुलनात्मक लागत सिद्धांत है, यहाँ पे आपको तुलनात्मक लागत सिद्धांत का आलोचना करना है और उसका मूल्यांकन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अवसर लागत सिद्धांत का आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अवसर लागत सिद्धांत है, यहाँ पे आपको अवसर लागत सिद्धांत की आलोचना करना है और उसकी व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तुलनात्मक लागत सिद्धांत किन लागतों के अंतर्गत लागू होता है। यहाँ पे सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो तुलनात्मक लागत सिद्धांत है, यहाँ पे आपको बताना है कि तुलनात्मक लागत सिद्धांत किन लागतों के अंतर्गत लागू होता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका सत्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यापार की शर्तों के प्रकार व घटक बताइए। सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो व्यापार है, यहाँ पे आपको व्यापार की शर्तों के प्रकार बताना है, यानी कि व्यापार के जो शर्त होते हैं कितने प्रकार के होते हैं और आगे आपको व्यापार के घटक बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका अठारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यापार संतुलन एवं भुगतान संतुलन में अंतर बताइए। अठारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो व्यापार संतुलन होता है और जो भुगतान संतुलन होता है, इन दोनों में क्या अंतर होता है, यहाँ पे आपको इन दोनों में अंतर बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका उन्नीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, राजस्व का अर्थ, परिभाषा और क्षेत्र का वर्णन कीजिए। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो राजस्व है, यहाँ पे आपको राजस्व का अर्थ बताना है, राजस्व की परिभाषा बताना है और राजस्व के क्षेत्र का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका बीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लोक वित्त तथा निजी वित्त में भेद बताइए। बीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो लोक वित्त है तथा जो निजी वित्त है, यहाँ पे आपको लोक वित्त तथा निजी वित्त में भेद बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका इक्कीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सर्वहितकारी वस्तुएं क्या होती है। इक्कीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सर्वहितकारी वस्तुएं होती है क्या होती है, यहाँ पे आपको सर्वहितकारी वस्तु के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बाईसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सार्वजनिक ऋण के लाभ और विशेषताएं बताइए। बाईसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सार्वजनिक ऋण होता है, यहाँ पे आपको सार्वजनिक ऋण के लाभ बताना है व सार्वजनिक ऋण के विशेषता बताना है।
अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेईसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मंदी काल में राजकोषीय नीति का वर्णन कीजिए। तेईसवां क्वेश्चन कह रहा है कि मंदी काल में जो राजकोषीय नीति होता है, यहाँ पे आपको मंदी काल में राजकोषीय नीति का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौबीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वी ए टी वैट क्या है, यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि जो वैट है, V A T VAT, VAT क्या है, यहाँ पे आपको वैट के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पच्चीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हैक्सर ओहलिन का सिद्धांत बताइए। पच्चीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो हैक्सर ओहलिन है, यहाँ पे आपको हैक्सर ओहलिन का सिद्धांत बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छब्बीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, आयात कोटा क्या होता है। छब्बीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि आयात कोटा क्या होता है, यहाँ पे आपको आयात कोटा के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सत्ताईसवां क्वेश्चन दिया हुआ है और लघु व दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यापार की शर्तों से आप क्या समझते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन कह रहा है कि व्यापार की शर्तों से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको व्यापार की शर्तों के बारे में बताना है। तो दोस्तों ये टोटल आपके 27 क्वेश्चन हो गए जो आपके लघु व दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे, जो आपका ba 2nd year के अंदर second paper होने वाला इकोनॉमिक्स के अंदर। तो आप इन क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिला करके याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। थैंक यू दोस्तों।